जो तो स्टार्टिंग करते हैं next class और question है आज का मतला आज average related question कर लेते हैं तो 2 5 6 8 10 13 ठीक है question है तो यहां पर आपको इसका निकालना है average ठीक है average यह नि कि आपको यहां पर आउसत इसका बता करना है ठीक है आउसत क्या होगा तो solution में simple आप याद रखी जितनी भी उपर नंबर है sum of all numbers ठीक है और यहां पर total number मतलब इसका मतलब है कि जितनी भी शंख्या है उपर मतलब जितनी भी पूरी संख्या है तो सभी संख्याओं का योग और कुल संख्या है ठीक है कुल संख्या है जनकी कितनी है तो देखिए सभी संख्या को मतलब 2 plus 5 plus 6 plus 8 plus 10 और plus 13 करना है और कुल संख्या है टोटल नंबर कितने वो आप कांट कर लीजी तो मैं पर कांट करती 1 2 3 4 5 और 6 कुल मिलाकर कि 6 संख्या हैं तो आप इसको रखेंगे इन सबको हम एड़ करते हैं इसको एड़ करने पर आपको मेलेगा 44 पर 6 इसको बन डिवाइड कर देते ही तो आपको लगबग मिलेगा मैं 2 से करती हूं जा तो आप यह आंसर केजिए या फिर आप इसे लिख सकते हैं 7 7 711 पर गज़ इस और उसत आपको दिया है कितना है 40 है तो आपको x का मान निकालना है यह यह की x की value पता कीजे तो solution जो formula था जितने भी number है उनका plus total number है कितने 1, 2 और 3 और इन सब का आपको average पहले से दे दिया मतलब आपको average नहीं निकालना है अब आपको x की value निकालना है तो यह हो जाएगा 11 प्लस 23 मतलब 11 और प्लस 23 प्लस x और जो 3 है इसके पास चला गया तो इन सब को मैंने add किया तो यह होगा 3 और 34 x यह होगा 4, 3, 12 x इक्वल आप लिख सकते हैं 120 मैसे आपको 34 घटा देना है ठीक है तो कितना मिलेगा 6, 8 तो x इक्वल आपक का answer चली question 3 की प्रत्रम जो गुड़ज है कितने 9 और की तीन की पहली जो 9 गुड़ज है और की तीन की पहले आपको यह बताना multiple ठीक है उनका average बताना है तो देखे थर्ड की multiple आता है तो आपको cc3 की table लिखना है 3 फिर 3 बंजा 3, 6 ठीक है 16, sorry 18, 21 और 27 योगन 9 ठीक है अब question का है इन सब का आपको आउसद पता करना है तो मैंचे क्या करना है इन सब को तो add करना है ठीक है इस तरह से सब को plus कर दीना है हमें 18, 21 और 27 और 27 और 27 और all जो क्या है इनका average तो टोटल जो number है वो भी हमें यह पर लिखना है ठीक है चलिए तो इन सब को plus करते हैं जब आप इन सब को plus करेंगे तो आपको मिले का 135 बटा 9 ठीक है अब इसे आप 9 से ड़ाइट करतेंगी तो यह ज़र आपका 91 और 9 बना 45 तो आंसर में आपको मिल गय प्राइम नंबर वो होते हैं जो खुद से और एक से ठीक है मतलब जिनका जो फैक्टर होता है वो खुद उनकी वो ही संख्या होती है और एक होता उसके लावा वो कहीं भी किसी में नहीं आती ठीक है तो जो question है वो यह बन रहा है कि प्रतम पांच अभाज संख्याएं अभाज संख्याओं का ओसत निकालिये तो अभाज से ही पता है मतलब डारेक्ट किसी से भी भिवाजित ना हो डिवाइड ना हो तो ऐसी कौन सी संख्याओं देखें टू है अभाज संख्याओं है घतो थे स्मानी। ना हो जैनके से क्याओं घता हैं और फांच। लास में मद दिवाज चटो डिवाज चाहीं अग्गाया है, और यह थोकर 3, 5, 5, 3,agon 101, 5 ठीक रही होगा आपका अंसर तो आवे से रेलेटेट एगी कॉस्चन रहेंगे आपको टोटल यहां पर सम करना होगा जब भी ऐसा पूछेंगे और यहां पर आपके टोटल नमबर आजाएंगे